नमस्कार दिन भर की बड़ी खबरों में आप सभी का स्वागत है मैं हूँ आपके साथ नीतु गुपता इस बुलेटिन में आज बात होगी करनाटक जीतने के लिए पीएम मोधी की कोशिशों की जुनावी मैदान में उत्री सोनिया गांधी की हुंकार की जानेंगी कि क्या 2019 में राहुल ही बनेंगे पीएम महा भीयोग पर कॉंग्रेस ने क्यूं वापस लिया चिका और आखिर में बात अमेरिका और किम के मुलाकात की लेकिन तमाम बड़ी खबरों से पहले एक नजर सुर्खियों पर करनाट के रन के लिए दिगजों ने जोकी ताकत विजापूर में सोनिया गांधी ने पीएम पर बोला हमला कहा पीएम कि सिर पर सवार है कॉंग्रेस मुक्त भारत का भूत 2019 चुनाम को लेकर कॉंग्रेस अध्यक्ष राहूल गांधी का बड़ा बयान बोले अगर कॉंग्रेस बड़ी पार्टी बनी तो बद सकता हूं पीएम महभियोग पर कॉंग्रेस ने सुप्रीम कोर्ट से वापस ली याचिका पांस सदस्य समिधान पीट पर उठाए सवाल कॉंग्रेस के फैसले के बाद कोर्ट ने खारिच की याचिका जमुकश्मीर की सीयम अहभूबा मुफ्ती ने सर्वदलिय बैठक बुलाई राज्य में हिंसा के हालात पर होगी चर्चा कश्मीर में प्रयटकों को सुरक्षा देने पर विश्जार हड्याना में बदला मौसम कमिजाज चंडीगर समेत कई लाकों में बारिश करनाल और कुरु शेत्र में बारिश के साथ गिरे ओले सुरक्यों के बाद अब बात आज की सबसे बड़ी खबर की करनाटक विदानसवा चुनाओं में जीत हासिल करने के लिए पिये मोधी हर संभव कोशिश कर रही है उन्होंने एक तरह से राज्य में डेरा ही जमा लिया है आज भी उन्होंने तीन रेलिया तावरतोर कर राज्य की सत्ता रूर पार्टी पर जम करवार किया सरकार पर बोलने के साथ साथ उन्होंने कॉंग्रेस सद्यक्ष राहुल कांधी को भी अपने निशाने पर लिया करनाटक विधान सभाच चुनाव के लिए प्रचार अभ्यान जो और शोर से चारी है कल जैसे ही रोड शोर निकाल कर कॉंग्रेस सद्यक्ष राहुल कादी ने पीयम मोदी को फ्लाइट मोड में रहने वाला बताया तो पीयम मोदी ने इसी वार पर पलट वार करने के लिए कॉपल में जनसभा को संबोधित करते हुए उन्होंने कहा कि बीजेपी राष्ट भक्ती और समा सेवा में भरोसा करती है जबकि कॉंग्रेस सिर्फ परिवार के लिए काम करती है हम काम के लिए फ्लाइट मोड में रहते हैं लेगिन कॉंग्रेस तो हमेशा स्लिप मोड में ही रहती है इसलिए तो उसने देश को बरबाद कर दिया जिसे हम ठीक कर रहे हैं सीम सिधार रमया पर बरस्ते हुए पीयम मोदी ने सवालों के तीर छोड़े उन्होंने पूछा कि सिंचाई के प्रोजेक्ट का क्या हुआ जिसका उन्होंने वादा किया था उस प्रोजेक्ट पर पैसा कहा गया पीयम मोदी ने कॉंग्रेस की नाकामियों को गिनवाने के साथ अपना गुनगान भी किया उन्होंने कहा कि हमने 22,000 ग्राम इन हाटों को अपडेट करने की योजना बनाई है ताकि किसान को अपनी पैदावार का सही दाम मिल जाए अब आपको यदी उरप्पा की सरकार बनानी है ताकि किसानों का भाला हो सके पीम ने तो कॉंग्रेस को कोचते वे वादों और दावो की जड़ी लगाती लेकिन देखना होगा कि जनता इस पर विश्वास करती है या नहीं डिपलाइफ की रिपोर्ट करनाटक के दंगल में बीजेपी की पूरे फौज उतर चुकी है लेकिन कॉंग्रेस की तरफ से अब तक अध्यक्ष राहुल गांधी ने ही मोर्चा संभाल रखा था पर अब सोनिया गांधी पे उनका साथ देनी के लिए इस रन में कूद पड़ी हैं कॉंग्रेस की पूर्वध्यक्ष ने आज बीजापुर में रैली कर बीजेपी पर जम कर भडास निकाली उन्होंने पियम मोदी के कॉंग्रेस मुक्त भारत के सपने पर तंज कस करते हुए कहा कि पियम मोदी के सिर पर भूत सवार हो गया है। कि कॉंग्रेस की सिधारमया सरकार ने करनाटक को नंबर वन बनाया है। जिन राज्यों में सूखा पड़ा उनको केंद्र की मोदी सरकार ने करोडों रुपे दिये। लेकिन करनाटक के साथ भी भाव किया। किंद्र सरकार की ओर से मदद नहीं मिले के वावजूद सिधारमया सरकार ने किसानों के कर्स को माफ किया। कॉंग्रेस सरकार लगतार विकास का काम कर रही है। लेकिन मोदी सरकार ने इनको खत्म करने का काम किया। पीयम मोदी के कॉंग्रेस मुक्त अभ्यान पर तंसकस्ते हुए उन्होंने कहा कि मोदी पर कॉंग्रेस मुक्त भारत जुनूर है। उनके पीछे एक भूत लग गया है जो उतरने का नाम नहीं ले रहा है। बीजेपी को इसे जल से जल पीछा छोड़ाना चाहिए। आपको बता दे कि सोनिया गांधी गुश्रात प्रचार में भी नहीं उतरे थी। लेकिन करनाटक से उनका खास नाता है। उन्होंने सियासत में कदम रखने के बाद पहला चुना 1999 में करनाटक के बिलारी लोग सफा सीट से लड़ा था। इसलिए सोनिया करनाटक को काफी एहम मानती हैं। तो अब देख रहा होगा कि सोनिया गांधी के प्रचार करने का कॉंग्रिस को कितना फाइदा मिल पाता है। करनाटक में पि-एम मोधी वादू की जड़िया लगा रही हैं। लेकिन सोनिया गांधी ने वादू पर तंसकसते हुए कह दिया कि पेट वादू से नहीं काम से भरता है। जो कॉंग्रिस ने किया है वैसे सूनिया के प्रचार से कॉंग्रिस को ताकत तो जरूर मिली है शायद इसे लिए ही कॉंग्रिस अध्यक्ष राहूल गांधी ने आज खुल कर कह दिया है कि मुझे पी-म बने से कोई अतराज नहीं राहूल गांधी ने बड़ा बयान देते हुए कहा कि अगर 2019 में कॉंग्रिस सबसे बड़ी पार्टी बनती है तो वो पी-म बन सकते हैं 2019 में बीजेपी किस चहरे के दम पर चुनावी दंगल में उतरेगी ये सब के सामने हैं बीजेपी के पास पी-म मोदी के अलावा कोई और विकल्प नहीं है उनके पास केवल मोदी का ही एक चहरा है जिसकी दम पर वो राजे के चुनाव से लेकर लोकसभा का चुनाव राजनितिक विशिशग्यों के साथ साथ कई दिगजों का भी मानना है कि राहुल ही हाथ की नईया पार लगा सकते हैं इसलिए पी-म के तौर पर उन्हें ही दाव लगाना चाहिए हाला कि अब तक कॉंग्रेस अध्यक्ष ने इस पर अपनी चुप्पी नहीं तोड़ी थी लेकिन करनाटक चुनाओं में पी-म बनने को लेकर उन्होंने बड़ा बयान दिया है करनाटक चुनाओं के प्रचार के दौरान जब कॉंग्रेस अध्यक्ष राहुल गांधी से सवाल किया गया कि क्या वो प्रधान मंत्री बनेंगे तो उन्होंने कहा कि अगर कॉंग्रेस में कॉंग्रेस सबसे बड़ी पार्टी बनती है तो वो पीम बन सकती है राज्य में लोगों से बात करते हुए कॉंग्रेस सद्यक्ष राहूल गांधी ने कहा कि आप लोग अभी मेरे बयानों पर हसेंगे लेकिन 2019 में बीजेपी सरकार नहीं बनाईगी उन्होंने कहा कि आज विपक्ष एक है यही कारण है कि बीजेपी के लिए 2019 में मुश्किले बढ़ेंगी अब 2019 में बीजेपी का क्या होगा ये देखना होगा लेकिन राहूल के बयान से तो साफ हो गया है कि अगर हाथ मचबूत होता है तो राहूल ही पीम बनेंगे लोगों को इस जवाब का इंतजार था कि राहूल गांधी पीम बनना चाहते हैं या नहीं वो इंतजार राहूल ने आज खत्म कर दिया वैसे लोग महाभियोग पर भी सुप्रेम कोट के फैसले का इंतजार कर रहे थे पर कोट अपना फैसला सुना था उससे पहले ही कॉंग्रिस ने मामले को पांच जजों की पीट को सौपे जाने से नाराज होकर याचिका को वापस ले लिया पार्टी के इस फैसले के बाद नियाय मूर्ती एके सीकरी की अध्यक्षता वाली पांच जजों की पीट ने याचिका को खारिच कर दिया चीफ जस्टिस दिपक मिश्टा के किलाफ महाभियो प्रस्ताव उपराश्टपती वंकईया नाइडू के खारिच करने के बाद कॉंग्रिस ने सुप्रीम कूर्ट का दरवाजा खटकटाया था कॉंग्रिस को उमीद थी कि उच्टम नियाले में दूसरे नमबर के जजज चेला मिश्वर की पीट इस मामली की सुनवाई करेगी लेकिन चीफ जस्टिस दिपक मिश्टा ने इस मामले में नमबर 6 के जजज को सुनवाई करने का आदेश दिया सुनवाई के लिए 5 जजजों की पीट का गठन किया गया चीफ जस्टिस के इस फैसले पर कॉंग्रेस भी फर गई और कॉंग्रेस नीता और वरिष्ट वकेल कपिल सिबल ने मंगलवार को सांसत प्रताप सिंग बाजबा और अमी हर्षदर यागिक द्वारा दायर याचिका को वापस ले लिया तर असल मंगलवार को मामले की सुनवाई तो शुरू हुई थी 45 मिनर तक बहस भी चली सिबल ने सवाल किया कि मामले की सुनवाई के लिए पांच नियाधीशों की पीट गठित करने का आदेश किस ने दिया इसकी बाद उन्होंने सविधान पीट को सौपनी की आदेश की कौपी मांगी जिस पर नियाय मूर्ती एके सिकरी की अध्यक्षिता वाली पांच जजों की पीठ ने इनकार कर दिया उन्होंने कहा हम महसूस कर रहे हैं कि आपका इरादा कुछ और है आप राजय सभा सभापती के आदेश पर बात ही नहीं बलकि मामला की स्पीट को सौपा गया इस पर बहस कर रहे हैं इस भी चटाओने जनरल केके वेड़ू गोपाल ने कहा कि उन्हें याचिका पर शक है क्योंकि इसे सिर्फ कॉंग्रिस पार्टी के दो सांसुदों ने ही चुनौती दी है जबकि महा भीयोग प्रस्ताव साथ दलो के 64 सांसुदों ने दिया था इसका मतलब है कि 62 सांसुदों ने सभापती का फैसला स्वीकार कर लिया है कोट में 45 मिनट चले बहस के बाद आखिरकार कॉंग्रिस ने याचिका वापस ले ली फिर कोट ने भी इसे खारेच कर दिया लेकिन सवाल उठता है कि जब मामला दूसरे नमबर के जच को दिया चाहिए था तो फिर पाच जचों की पीठ का कठन क्यों किया गया महा भीयोग पर ये महा संग्राम देश की राजनीती में नया इतिहास लिख रहा है वैसे इतिहास को लेकर तकरार अलीगर्ध मुस्लिम विश्विद्दाले में भी जारी है जहां छात्र जिन्ना की तस्वीर नहीं हटाने पर अरे हुए है तो वहीं दूसरी और हिंदुवादी संगठनों ने मांग तेश कर दी है इसी बीच अब कहा जा रहा है कि जिन्ना की तस्वीर हटाने को लेकर चल्दी एमईयो कारेपरिशद में प्रस्तावलाया जाएगा जिन्ना की तस्वीर ने अलेगढ मुस्लिम युनिवर्सिटी में ऐसा ववाल खड़ा किया ये एक हफ़ता बीच चुका है पर विवाद खत्म होने का नाम नहीं ले रहे है हंगामा और जबरतस्त हो रहा है हिंदुवादी संगठन और मुस्लिम संगठन आमने सामने आ गए है हंगामे के बाद अब इस मामली में नया मोड भी आ गया है बतायो जा रहा है कि जिन्ना की तस्वीर हटाने को लेकर जल्दी AMU कारेपरिशद में प्रस्ताव लाया जाएगा UP के अलपसंख्यक आयोग के अध्यक्ष और AMU कारेपरिशद के सदस्य तन्वीर हैदर उस्मानी ने कहा कि जिन्ना की तस्वीर AMU में किसी भी सूरत में नहीं होनी चाहिए इसके लिए जल्दकारवाई शुरू की जाएगी आपको बता दे कि ये फैसला प्रदर्शन और हंगामी के चलते लिया गया है कई दिनों से तस्वीर को लेकर विश्वद्याले में मुसलिम संगठनों और हिंदुवादी संगठनों की तरफ से प्रदर्शन किया जा रहा है यहां तक कि मुख्य मंत्री योगी आदितेनात ने भी श्पस्ट कर दिया था कि जिन्ना को इतना महत्व देनी का कोई मतलब नहीं है इसके बाद ही विश्वद्याले कारी परिशद ने प्रस्ताव लाने की कवायश शुरू की है ताकि शिक्षा का मंदिय संग्राम इस्थल ना बने डिवी लाइफ की रिपोर्ट जिन्ना की तस्वीर पर तकरार कब खत्म होती है ये देखना होगा वैसे देखना ये भी दल्चस्प होगा कि लालू यादव अपने बेटे की शादी में शामिल हो पाते हैं या फिर नहीं आरजेडी सुप्रीमो लालू यादव के बड़े बेटे तेज प्रताव यादव बारा मई को शादी के बंधन में बंधेंगे लेकिन इस शादी में लालू यादव के ही शामिल होने पर सस्पेंस बना हुआ है बेटे की शादी में जाने के लिए लालू ने पांच दिन की पैरॉल मांगी है लालू दस से चौदा मई तक अपने घर जाना चाहते हैं हर पिता की ख्वाइश होती है कि वो अपने बेटे को घूडी चरते वे देखे लालू यादव भी चाहते हैं कि जब उनके सबसे बड़े बेटे तेज प्रताप के सिर्फ सहरा बंधें तो वो वहां मौझूद हो वो भी खुश्यों में शामिल होकर बारात में नाचे गाएं अपनी इसी तमन्ना को पूरा करने के लिए लालू यादव ने पुलिस को पांच दिन की पैरोल के लिए आवेदन दिया है आरजेडी के राष्टिये महा सचीव और लालू के करीबी बोला यादव ने बताया है कि 10-14 माई को पार्टी प्रमुख की पैरोल के लिए पुलिस महा निरिक्षक जेल को आवेदन दिया गया है हमें उमीद है कि हमारे नेता अपने बेटे की शादी में शामिल हो पाएंगे क्योंकि ऐसा अवसर जीवन में एक बार आता है आपको बता दें कि तेश-परताव की शादी 12 माई को होगी लेगे लालू के शामिल होने पर सस्पेंस बना हुआ है क्योंकि चारा घोटाला मामले में लालू यादव को सजा सुनाई गई है और खराब स्वास्ते की वज़े से वो जार्खन के रिम्स में भरती है तो देखना होगा कि लालू को बेटी की बारात में शामिल होने की अजासत मिलती है या नहीं डिबी लाइफ की रिपोर्ट और बुलेटिट के आखिर में बात अमेरिका और किम के संभावित मुलाकात की उतर कोरिया और अमेरिका के बीच होने वाली मुलाकात को लीकर कहा जा रहा था कि डोनाल ट्रम्प जितने उत्साहित हैं उतने ही केम जॉंग उन भी है लेकिन उतर कोरिया के प्रवक्ता ने साफ कह दिया है कि मुलाकात को लेकर अमेरिका जाधा खुश नहों कि किम का मोट कभी भी बदल सकता है दरसल उतर कोरिया को लगता है कि अमेरिका उसके और दक्षिन कोरिया में बने रिष्टे को बिगार रहा है तभी तो उतर कोरिया ने अमेरिक को रास नहीं आई और उसे लगने लगा कि अमेरिका दोस्ती में दराई डाल रहा है उत्तर कोरिया के प्रवक्ता ने कहा है कि अमेरिका उस माहौल और मूट को विघार रहा है जो किम जोंग उन और मून जाए इन की मुलाकात के बाद बना अगर अमेरिका दोनों के रिष्टे को बिगार देने की कोशिश करेगा तो उत्तर कोरिया भी अमेरिका कुछ जवाब देगा हो सकता है कि जिस मीटिंग को लेकर ट्रम्प खुश हो रहे है कि हम उस पर अपना मूड बदल ले अब इस बायान के बाद दोनों निताओं की बाचीत पर सस्पेंस खड़ा हो गया है डिबी लाइफ की रिकोर्ट तो बड़ी खबरों में फिलाल इतना है लेकिन तासा अपटेट के लिए लॉग इन करें डिबी लाइफ.टीवी नमस्कार